बहुत से लोगों ने मुझे मैसेज किया स्केन इशूस के रिगार्डिंग तो अगर आपकी स्किन ओईली है तो आप प्लीज बेशन या मिलतानी मिट्टी का यूज़ कर सकते हैं वो बहुत एफेक्टिव होता है और उसके साथ साथ ग्राइटिट्यूड फील करें कि हां मेर स्किन और ब्यूटिफल बन रही है और अगर आपकी स्किन ड्राइज है तो आप दही को यूज़ करें आप कोई भी क्रीमी चीज़ को यूज़ कर सकते हैं बट दही बहुत अच्छा फॉर्मिलेशन होता है स्किन के लिए क्लिंजिंग टोनिंग और मॉस्टराइजर करना भी मत बूली अपने फेस के लिए CTM is very important and open pores के लिए बहुत लोगों ने मुझे पूछा कि क्या solution है तो मैंने बहुत सारे solution ट्राइज किये बट एक solution जो मेरे लिए work किया और magically work किया है वो है डर्मा को का नाइस इंडमाइट लोशन नाइस इंडमाइट सेरम यह मेरे पास है यह मेरे जस्त इंडमाइट सेरम को का है यह बहुत जादा इफेक्टिव है बहुत जादा अच्छा है बट कोई भी चीज अपने फेस पे यूज कीजिए इस बिलीफ के साथ यूज कीजिए कि वह आपके फेस को और ब्यूटिफल बना रहा है वह आपके स्किन को और इस प्रोड़क्ट को भी थांक्यू बोल के यूज कीजिए देखेगा कितना अमेजिंगली आपके स्किन के वर्क करेगा और अगर आप चाहते हो कि मैं स्किन केर से रिगार्डिंग वीडियो लेके आओं तो प्लीज कॉमेंट सेक्शन में लिख देना मैं स्किन केर से झाल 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 झाल